ये वाडू और मगादीरे जैसी शानदार पिक्चरों में अपनी एक्टिंग के दमपल लोगों के दिलों में जगब बनाने वाले रामचरन के बारे में आज हर कोई जानना चाता है रामचरन साउथ की फिल्मों के सूपर इस्टार कही जाते हैं बता दे कि ये साउथ की फिल्मों के सूपर इस्टार चिरन जीवी के बेटे हैं रामचरन ने अभी तक साउथ की कई फिल्मों में काम किया है और इनकी अधिकतर फिल्में सूपर डूपर हिट साबित हुई है और रामचरन साउथ इंडस्टी के सबसे जादा कमाने वाले एक्टर्स में से एक है इस वीडियो में इनकी लाइव स्टोरी और लाइव स्टाल के बारे में बताएंगे तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा अगर आपको रामचरन पसंद है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देजेगा तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं रामचरन का पूरा नाम कोईने डैला रामचरन तेजा है और निकनेम इनका चैरी है रामचरन प्रोफेशन से एक्टर फिल्म प्रोडियूसर और बिजनिसमैन है रामचरन का जनम 27 मार्च 1985 को चिन्ने तमिल नाडू में हुआ और 2022 के हिसाब से 37 साल के है रामचरन ने स्कूलिंग पदमा शिशादरी बाला भवन चिन्ने से की और ये फिर लॉरेंस स्कूल लवडेल चले गए जिसके बाल रामचरन ने दा हैदराबाद पब्लिक स्कूल बेगम पेट में एडमिशन लिया और स्कूलिंग कंप्लीट की और फिर इन्होंने सेंट मैरी कॉलेज हैदराबाद से ग्रिजुएशन कंप्लीट करी दोस्तो रामचरन एक फिल्मी बैक्राउंड से आते हैं जिनके पिता और दादा एक्टर रह चुके हैं और रामचरन एक्टिंग की दुनिया में आने से पहले एक आटो मॉबाइल इंजिनियर बनना चाहते थे लेकिन फिल्मी बैक्राउंड होने की वज़े से ये एक एक्टर बने और एक्टिंग सीखने के लिए इन्होंने किशोर नमित कपूर मुंबई मारेश्टर एक्टिंग स्कूल अटेंड किया और एक्टिंग सीखी अब बात करते हैं रामचरन के करियर के बारे में फिल्मी बैक्राउंड होने की वज़े से रामचरन को ज़्यादा दिक्कतों का सामने नहीं करना पड़ा 2007 में रामचरन ने अपने एक्टिंग करियर की शुरुवात करी तेलगो फिल्म चिरूथा से लेकिन ये फिल्म आते ही फ्लॉप हो गई फिर भी अपने परफॉमेंस की वज़े से रामचरन को इस फिल्म के लिए बैस डेब्यू का फिल्मफियर अवर्ड और नंदिनी इस्पेशल जूरी अवर्ड मिला जिसके बाद 2010 में रामचरन की दूसरे फिल्म मगधीरा आई इसमें रामचरन ने डूल रोल प्ले किया और ये फिल्म दो साल दो महीने तक लगाता ठेटर में चली और 35 कड़ों के बज़ट में बनी फिल्म मगधीरा ने 1.500 कड़ों रुपे की कमाई की और ये फिल्म 2013 तक हाईस ग्रोसिंग तैलगो फिल्म रही और इस फिल्म ने 6 अवोर्ड अपने नाम किये और फिर 2010 में फिल्म औरेंज और 2011 में फिल्म राचा में काम किया और 2013 में तैलगो फिल्म नायक के बाद इन्होंने बॉल लुड में भी एंट्री की फिल्म जंजीर से इसमें इनोंने ACP वीजे खन्या का एक खतनना केरेक्टर प्ले किया और 2014 में रामचरन की दो तैलगू फिल्म आई और ऐसे ही रामचरन ने कई फिल्म में काम किया है जिन में से जादा हिट रही तो वहीं कुछ फ्लॉब भी रही और उन में से कुछ फिल्मों के नाम है बुरुसली दा फाइटर, धुरुवा, रंगास थलम और विद्याया विद्या रामा दोस्तो 2022 में रामचरन की दो फिल्म आने वाली है जिनके नाम है अचारिया और त्रिपल आर लेकिन कुवीट की वज़े से ये फिल्म पोस्पोन हो गई, अब देखते यह है कि ये फिल्म में रिलीज कब होती है अगर ये फिल्म रिलीज होने के बाद आपने ये फिल्म देख ली है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताना फिल्म आपको कैसी लगी दोस्तो दोहे 16 में रामचरन ने खुद का एक प्रोड़क्शन हाउस ओपन किया जिसका नाम इन्होंने कोनी डेला प्रोड़क्शन कमपनी रखा और दोहे 17 में पहली फिल्म खिलारी नंबर 150 प्रोड्यूस करी और इनकी खुद की एक पोलो टीम भी है जिसका नाम रामचरन ह हेदराबाद पोलो राइडिंग क्लब है दोस्तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताना रामचरन की कौन से फिल्म आपकी सबसे फेवरेट फिल्म है अब बात करते हैं रामचरन के हाउस के बारे में तो दोस्तो रामचरन जुबली हिल्स हेदराबाद में रहते हैं पोर्ट के मुताबिक इस घर की कुल कीमत 38 कड़ों रुपय है और इसके अलावा रामचरन के रियल इस्टेट में कई और प्रोपर्टीज भी है चलिए मिलवाते हैं आपको रामचरन की फैमिली से तो इनके पिता का नाम है चिरन जीवी जो की एक एक अक्टर और 40 में उपासना कमे नीनी से शादी की है अब बात करते हैं रामचरन के इंकम के बारे में तो दोस्तों मैं आपको बता दू रामचरन एक फिल्म में काम करने के लिए बिस करूर रुप直接 करते हैं और ऐक ब्रांडичего करने के लिए और डोजारण करते हैं और यूजर expert पल्यार् बात करते हैं राम्चरन के टूंतल नेट वर्ठ 137 8castु रूपए है वहीं बात करें राम्चरन के दियनकेано सीडिय्जीज में सप्षिप्युंपई कीमत है इनके पासkorस्व perish in के नेक्生रस सिबर 300D coupe है जिसकी कीमत है 1.25 रुपे और चौती कार इनके पास range rover LBW Vogue है जिसकी कीमत है 2.37 रुपे और इनके पास BMW की BMW 760 LIB है और इस कार की कीमत है 2.46 रुपे और इनके पास Aston Martin V8 Vantage भी है जिसकी कीमत है 2.3 करूर रुपे और राम चारन के पास last car Mercedes में best GLS 600 है जिसकी कीमत है 4 करूर पे तो दोस्तों ये थी राम चारन के लाइव इस्टाल वीडियो आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताना अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो इस वीडियो कर देना लाइक अगर आप हमारी चैनल पर नए है तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और बेल आइकन वीव प्रेस कर लेना